गाइस, कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप लोग अच्छे होंगे। R2 Defence Academy में आपका स्वागत है। आज मैं इस वीडियो के माध्यम से indian coast guard navik GD db Yantrik के लिए जो वैकेंसी आई है सेकेंड 2022 बैच के लिए, यदि आप फॉर्म भरे हैं तो काफ़ी आपको चिंता होगा कि admit card कब आने वाला है, परीक्षा कब होने वाला है और selection process हो सकता है तो आप जान गए होंगे। और काफ़ी लोगों को डाउट है कि पेपर ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन। देखिए, सब कुछ इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने वाला हूँ, तो वीडियो में बने रहिए लास्ट तक। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए air force navy and coast guard and other government job से अपडेट पाने के लिए। देखिए, admit card भी बताने वाला हूँ कब आने वाला है, परीक्षा भी आपकी कब होने वाली है ये भी बताने वाला हूँ, और GD DB के लिए selection process क्या होता है ये भी बताने वाला हूँ। देखिए, आपका पेपर जो है कि ऑनलाइन होने वाला है क्योंकि पेमेंट आपका कटा है 250, ठीक है। तो आपका जो है कि पेमेंट कटा है तो पेमेंट कटा है तो ऑनलाइन आपका पेपर फिक्स है होने वाला। यदि नहीं पेमेंट कटा होता तो आपका जो है कि ऑफलाइन आपका एग्ज़ाम होता। चलिए आप चलते हैं आपके टॉपिक पे कि आपका admit card कब आएगा। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि coast guard navik GD db Yantrik का यदि आप तैयारी करते हैं तो परीक्षा ऐप्स पर बेस्ट ऑनलाइन टेस्ट सीरीज चल रहा है। यदि आपको 50% छूट चाहिए तो आर फिफ्टी का यूज़ करेंगे तो आपको जो है कि 50% जो है कि छूट मिल जाएगा। यदि टेस्ट का जो है कि प्राइस दिया है फिफ्टी, सॉरी टेस्ट का प्राइस दिया है 300, ठीक है। यदि आप आर फिफ्टी का यूज़ करेंगे तो आपको जो है कि 150 में ही ये जो है कि पर जाने वाला है। और जाइए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपको लिंक दिया हूँ, परीक्षा ऐप्स को इंस्टॉल कीजिए और जो है कि टेस्ट लगाइए। टेस्ट लगाने के काफ़ी फ़ायदे हैं, आपका स्पीड मेंटेन होता है, आपकी जो है कि टाइम मैनेजमेंट होता है, काफ़ी फ़ायदे हैं। तो चलते हैं हम एग्ज़ाम सिटी के बारे में बात करते हैं। तो देखिए, इतना हम पढ़ने नहीं जा रहे हैं, आपको बता दे रहा हूँ शॉर्टकट में कि 30 किलोमीटर के अंदर में ही आपका जो है कि एग्ज़ाम सिटी रहने वाला है। जो भी प्रेफरेंस आया होगा 4 से 5 आप भरे होंगे, जैसे आप बनारस में रहते हैं या इलाहाबाद में या दिल्ली, जो भी आपका जो है कि आसपास लखनऊ, जो भी आपके आसपास सिटी होगा, 30 किलोमीटर के अंदर में ही वो जो सेंटर हो गया एग्जामिनेशन आपका जो है कि सेंटर लेगा एग्ज़ाम, 30 किलोमीटर के अंदर में ही आपका होने वाला है। ये आपका पहला ये बताया गया है। फिर इसके बाद जो बताया गया है कि आपका जो है कि नोटिफिकेशन के अनुसार मैं बता रहा हूँ, tentative schedule for examination and download e admit card the tentative examination as follow, ठीक है। navik GD db Yantrik के लिए स्टेज फर्स्ट क्या होता है, स्टेज फर्स्ट में आपका एग्जाम होता है ऑनलाइन, स्टेज सेकंड में आपका फिजिकल होता है, मेडिकल भी इनिशियल ले लिया जाता है, ठीक है, सेम, सिंपल तरीके से। इसके बाद थर्ड में एंड फोर्थ में क्या होता है कि आपका सेंटर पर final document verification and medical final होता है। तो यही है। देखिए, स्टेज फर्स्ट आपका मिड या एंड मार्च 2022, तो आपका admit card और एग्ज़ाम की बात यहाँ पर की गई है कि examination and e downloading e admit card.
मिडिल या एंड मार्च पंद्रह से तीस के बीच में आपका जो है कि admit card भी आ जाएगा। पंद्रह पंद्रह से बीस के बीच में आपका admit card आ जाएगा और जो है कि बीस से तीस के बीच में आपका जो है कि एग्ज़ाम भी कंडक्ट करा दिया जाएगा। चार से पाँच दिन लगते हैं ये सब कंडक्ट कराने में। coast guard के ज़्यादा फॉर्म फिलअप भी नहीं किए गए हैं, साढ़े तीन लाख ऐसे ही फॉर्म जो है कि इस बार फिलअप कराए गए हैं। आपको मैं ये भी बता दिया डाटा, ठीक है। तो आपका जो है कि पंद्रह से तीस मार्च के बीच ये जो है कि आपका एग्ज़ाम कंडक्ट करा लिया जाएगा और admit card भी पंद्रह से तीस के बीच में आ जाएगा। ये हो गया आपका जो है कि admit card. अब रिजल्ट कब आएगा, देखिए नोटिफिकेशन के अनुसार तीस दिन के अंदर आपका जो है कि बताया गया है कि आपका रिजल्ट आ जाएगा। मैं आपको बता दूं तो दस पंद्रह दिन के अंदर ही आपका रिजल्ट आ जाता है, ठीक है। इसके बाद पीएफटी आपका फिजिकल के लिए इनवाइट किया जाता है। इसके बाद मैं आपको बता दूं, इसके बाद आपका selection process, परीक्षा भी आप जान गए, परीक्षा आपका ऑनलाइन होता है, ठीक है। आपका admit card भी बता दिया और परीक्षा भी बता दिया, डेट आपका कब है। तो मिडिल या एंड पंद्रह से तीस मार्च के बीच में आपका जो है कि admit card आ जाने वाला है और आपका एग्ज़ाम भी हो जाने वाला है पंद्रह से तीस मार्च 2022, ठीक है। इसके बाद मैं आपको selection process की बात करूं, नाविक डीवी की बात करूं तो सिलेक्शन फर्स्ट ही, सेक्शन फर्स्ट ही आपको देना होगा, जिसमें U R sorry U R E W S O B C के लिए तीस नंबर जो है कि पासिंग मार्क्स है और S C S T category के लिए सत्ताईस नंबर पासिंग मार्क्स है। आगे मैं आपको बताने वाला हूँ, इसमें थोड़ा शॉर्ट दिया गया है। और नाविक डीवी के लिए यदि आप फॉर्म फिलअप किए हैं तो section first and section second दोनों आपको पेपर देना होगा। तीस नंबर आपको सेक्शन फर्स्ट में पासिंग है और बीस नंबर आपका जो है कि सेक्शन सेकेंड में पासिंग है। U R E W S E W O B sorry O B C category, ये कैटेगरी के लिए जो है कि पासिंग मार्क्स रखा गया है सत्ताईस और सत्रह, ये आपका जो है कि एस सी एस टी के लिए कैटेगरी के लिए रखा गया है। ये है आपका कंपलसरी है, first and second separately in separately in compulsory, ठीक है, इस compulsory compulsory sorry sorry sorry. फिर इसके बाद मैं आपको डिटेल देखिए यहाँ पर बताया गया है कि सेक्शन फर्स्ट में क्या होता है, या यदि आप डीवी के लिए भरे हैं, किसके लिए, डीवी के लिए भरे हैं तो केवल सेक्शन फर्स्ट ही देना होगा। यदि आप जीडी के लिए भरे हैं, फॉर्म अप्लाई किए हैं, तो आपको फर्स्ट एंड सेकेंड दोनों देना होगा। देखिए मैक्सिमम मार्क्स आपका साठ नंबर होगा, ये सेक्शन फर्स्ट की बात हो रही है। टाइमिंग आपको पैंतालीस मिनट मिलने वाला है। टोटल नंबर आपको क्वेश्चन साठ मिनट आपका जो है कि साठ पैंतालीस मिनट मिलने वाले हैं। क्वेश्चन आपको साठ होगा और आपका जो है कि मैक्सिमम मार्क्स साठ नंबर होने वाला है। मैथ आपको अर्थमेटिक आएगा बीस नंबर का, साइंस दस नंबर का, इंग्लिश पंद्रह नंबर, रीजनिंग दस नंबर, जीके पाँच नंबर, ठीक है। U R E W S O B C category के लिए तीस नंबर पासिंग मार्क्स ये अनिवार्य है, ये बताया गया है। और सत्ताईस नंबर जो S C S T category के लिए सेक्शन फर्स्ट में पासिंग मार्क्स है, ये साठ जो है कि साठ क्वेश्चन आने वाले हैं, साठ नंबर आपको मिलने वाला है। तीस नंबर पासिंग मार्क्स है ये कैटेगरी के लिए, O B C U R E W S और एस सी एस टी के लिए सत्ताईस नंबर। ये आपका दस का ही आपका जो है कि सिलेबस रहने वाला है सेक्शन फर्स्ट में। सेक्शन सेकेंड में क्या होता है, मैक्सिमम मार्क्स आपका पचास होता है और क्वेश्चन भी आपके पचास आते हैं, पचास एक एक नंबर का होता है। निगेटिव माइनस मार्किंग आपकी नहीं है, यह ध्यान दीजिएगा, निगेटिव आपका नहीं कटने वाला है। टाइमिंग आपको तीस मिनट में पचास क्वेश्चन हल करना होता है। टेक्निकल मैथ, टेक्निकल फिजिक्स पच्चीस पच्चीस नंबर का आता है, ये ख्याल करिएगा, ठीक है। ये सेक्शन सेकेंड जीडी के लिए फॉर्म अप्लाई किए हैं तो काफ़ी कठिन है इसको निकालना। बीस नंबर पासिंग मार्क्स अनिवार्य है, आपको पचास में लाना। ये E W S, O B C and U R category के लिए। एस सी एस टी के लिए केवल सत्रह नंबर ही पासिंग मार्क्स है और क्लास ये बारह का ही सब कुछ सिलेबस होता है, ये सेक्शन सेकेंड का। आई होप कि आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। इसके बाद मैं बात आपको बता दूं कि फिजिकल आपका जो है कि ऑनलाइन एग्जाम जो है कि स्टेज फर्स्ट क्लियर कर लेते हैं तो आपका फिजिकल होता है। फिजिकल में आपका क्या होता है, सोलह सौ मीटर दौड़ होता है, बीस उठक बैठक होता है और दस आपका जो है कि पुशअप होता है। तो ये the all three test of P F T are to carried carried out a continuity without any break. ये इसमें कुछ नहीं लिखा गया ज़्यादा कुछ, बस यही बताया गया है कि दौड़ के बाद आपका जो है कि तुरंत उठक बैठक और तुरंत आपका पुशअप, मतलब कंटिन्यू होने वाला है। ब्रेक आपको जो है कि नहीं दिया जाएगा कि हाँ दौड़ लिए तो दस मिनट का ब्रेक, नहीं, इसके बाद एक दो मिनट का ब्रेक मिलेगा, उठक बैठक फिर पुशअप एक दो मिनट के बाद, ऐसे होता है। फिजिकल में आपका हो जाएगा। फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी होगा, उसमें फेल या पास कर दिया जाएगा। इनिशियल मेडिकल भी आपका जो है कि आगे थोड़ा मोड़ा होता है, नहीं होता है तो थर्ड में आपका जो है कि फाइनल मेडिकल कर लिया जाता है। तो आई होप कि सब कुछ समझ में आ गया होगा। काफ़ी लोगों को डाउट है कि ऑनलाइन पेपर हो गए, ऑफलाइन लॉकडाउन कोरोना वायरस चल रहा है, तो ये सब छोड़ दीजिए, ठीक है। ये डिफेंस यदि कराने के चाहे तो करा सकती है, क्योंकि ये काफ़ी बंदे नहीं है, काफ़ी जो है कि ज़्यादा एसएससी की तरह नहीं है कि एक एक महीने एग्ज़ाम चलने वाला है, तीन से चार दिन में समाप्त हो जाना है, होने वाला है आपका। तो ऑनलाइन पेपर आपका होने वाला है, पेमेंट भी आपका कट गया है अढ़ाई सौ रुपया। आई होप कि सब कुछ समझ में आ गया होगा। जो भी समझ में नहीं आया होगा प्लीज़ कमेंट कीजिएगा, मैं आपको रिप्लाई ज़रूर दूंगा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।